आप सभी का home science classes में स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे पोषक तत्वों की कमी से होने वाली रोगों के नाम, लक्षण, इसमें कौन-कौन से लक्षण देखे जाते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि पोषक तत्व होते कौन-कौन से हैं। पहले उनको थोड़ा-थोड़ा उनके बारे में भी जानते हैं, उसके बाद उसको समझने के बाद ही हम जानेंगे कि कौन-कौन से से बीमारियां होती हैं। अगर इसकी कमी हो हमारे शरीर में तो कौन-कौन सी बीमारियां होंगी। तो हम पोषक तत्वों की बात करें, ठीक है, पोषक तत्व तो इनको दो भागों में बांटा गया, ठीक है, एक मैक्रो एक माइक्रो। मैक्रो में वृहद स्तर में मतलब इससे हमें ज़्यादा आवश्यकता होती है, और ये होते हैं सूक्ष्म, ठीक है, इनकी आवश्यकता कम मात्रा में होती होती तो है, ये भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं, लेकिन इसकी मात्रा कम होती है। और जो ये वृद्ध स्तर में होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, वो होते हैं हमारे कार्बोस, Protein, वसा और जल। जल भी हमारा एक पोषक तत्व है, ये भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं। ये क्या करते हैं, हमें पाचन और शोषण में, जब हमारे शरीर में जब पाचन होता है, अवशोषण होता है, जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है, जल। और बात करें सूक्ष्म पोषक तत्व, तो ये कौन-कौन से होते हैं, विटामिन्स, ठीक है, विटामिन्स और खनिज लवण, ये हमारे सूक्ष्म पोषक तत्व हैं। तो इनको भी, ये कौन कौन से होते हैं, इनको भी पहले एक बार जान लेते हैं कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम, तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं विटामिन्स। विटामिन्स कौन कौन से होते हैं, इनको भी दो भागों में बांटा गया है। एक है वाटर सॉल्यूबल, जल में घुलनशील, ठीक है, और दूसरा है Fat सॉल्यूबल, मतलब जो वसा में घुलनशील होते हैं। तो जो वाटर सॉल्यूबल होता है, जो जल में घुलनशील होते हैं, वो कौन कैसे होते हैं, मतलब जो हमारे जब हम विटामिन्स लेते हैं तो वो जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है। और अगर हमारे शरीर में इनकी आवश्यकता ज़्यादा होती है तो ये जल में घुल होकर हमारे यूरिन के माध्यम से शरीर से बाहर निकल जाते हैं, इसलिए इसकी आवश्यकता हमें शरीर में ज़्यादा होती है, इसको हमें बार बार लेना पड़ता है। और जो जो होता है वसा में घुलनशील, तो वो वैसे विटामिन्स होते हैं जो हमारे वसा में वसा में वो घुल जाते हैं, ठीक है, उसमें स्टोर हो जाते हैं। जब शरीर की आवश्यकता पड़ती है तो क्या होता है, वो फिर से हमारे शरीर को वहाँ से ले लेती है। जब हमारे जो वसा वाले पार्ट होते हैं उसमें वो स्टोर किया जाता है, ठीक है। फिर जब शरीर को आवश्यकता पड़ती है तो शरीर वहाँ से उसको फिर से ले सकता है, इसलिए इसको ज़्यादा मात्रा में नहीं भी लेंगे तो कोई बात नहीं, लेकिन इसको बार बार इसको लेना पड़ता है जो गल जल में घुलनशील होता है विटामिन्स। तो जल में घुलनशील कौन कौन से विटामिन्स होते हैं? तो ये विटामिन सी और बी, ठीक है, विटामिन सी और विटामिन बी हमारे जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है। और जो Fat, जो वसा में घुलनशील होते हैं वो होते हैं vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ये वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है। ये एग्जाम में बार बार पूछा भी जाता है, क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, एक क्वेश्चन तो यहाँ से आता ही आता है। अब बात करते हैं विटामिन बी कौन कौन से होते हैं, थायमीन, राइबोफ्लेविन, नाइसिन, बायोटीन, ये सारे जो है ये हमारे विटामिन बी है जो जल में घुलनशील होते हैं, ये बी कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, सारे विटामिन बी के हैं। अब बात करें मिनरल्स की, तो इन्हें भी दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। जो हमारे खनिज लवण है, एक हो जाए होते हैं मेजर मिनरल्स, ठीक है, जो इसकी आवश्यकता हमें ज़्यादा होती है, ठीक है। ये माइक्रो है और ये माइक्रो, माइक्रो जो होते हैं माइक्रो वो ज़्यादा आवश्यकता होती है और जो माइक्रो होते हैं उनकी आवश्यकता कम होती है, ठीक है, उनको कम मात्रा में ले सकते हैं। तो ये कौन कौन से होते हैं जिसकी आवश्यकता हमारे शरीर को ज़्यादा होती है, वो होते हैं, ठीक है, तो उनमें होती है जिसकी आवश्यकता हमारे शरीर को ज़्यादा होती है sodium, potassium, chloride, calcium, पोटे फोस फास्फोरस, मैग्नीशियम और सल्फर, ये हमारे शरीर को इसकी आवश्यकता अधिक होती है, ठीक है। और जो होते हैं जो हमारे माइक्रो होते हैं जिसकी सूक्ष्म खनिज लवण जिसे कहते हैं, तो कौन कौन से होते हैं, iron, copper, zinc, selenium, iodine, chlorinium, fluoride और क्या मैग्नीशियम, ठीक है। जो मैग्नीशियम होता है और जैसे कि जो आयरन होता है ये कहाँ होता है, हमारे ब्लड में पाया जाता है, ठीक है, हीमोग्लोबिन के लिए ये होता है, तो इसकी आवश्यकता होती है हमारे शरीर में, ठीक है। इतना समझ में आया। अब बात करते हैं हम कि इनसे, इनकी कमी से कौन-कौन से रोग हो जाते हैं और रोग होने के बाद इसमें कौन-कौन सी बात करें पोषक तत्व Protein की, तो इसका प्राप्ति का जो स्रोत है वो मांसाहारी वर्ग के लिए सभी पदार्थ, दालें, दूध व दूध से बने पदार्थ, ठीक है। तो दालों में हमारे जो जो शाकाहारी होते हैं उनके लिए दालें, मांसाहारी के लिए सब कुछ, ठीक है, इसमें Protein की प्राप्ति होती है। और इसके कार्य क्या होते हैं Protein के, तो ये कार्य करता है शारीरिक तंतुओं का निर्माण व मरम्मत और हार्मोन्स, एंजाइम्स, हीमोग्लोबिन तथा अन्य ग्रंथि स्रावों का निर्माण करना होता है। और तीसरा इसका क्या कार्य होता है? रोग प्रतिरोधक पदार्थ बनाने में सहायता करता है कौन? Protein. इसलिए हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। और इसकी कमी से होने वाले रोग कौन कौन से हैं? विकास अवरुद्ध हो जाएगा, क्योंकि जब हम Protein लेंगे ही नहीं तो क्या होगा, इसकी हाइट नहीं बढ़ेगा, पूरा हमारा शारीरिक विकास नहीं होगा। और कौन सा होगा रोग? रोग प्रतिरोधक शक्ति में कमी आएगी, क्योंकि इसका कार्य है रोग प्रतिरोधक पदार्थ बनाने की सहायता करता है, तो इसमें इसकी कमी आ जाएगी। तीसरा ओडिमा तथा सूजन, हमारे शरीर में सूजन हो जाएगा। और क्या है, यकृत का बढ़ना, जो यकृत होता है हमारा लीवर, उसका क्या होता है, बढ़ने लगता है, फूलने लगता है, ठीक है, सूजन आ जाता है उसमें। और इसका पांचवा है क्वाशियोरकर, तो उसकी कमी से हो जाता है। और छठा है मरस्मस, ठीक है। ये सारे रोग देखने को मिलता है किसके? Protein की कमी के कारण, ठीक है। नेक्स्ट है Carbohydrate. ये है किससे मिलता है हमें? शक्कर, गुड़, किशमिश, अंजीर, खजूर, सूखा सिंघाड़ा, शिमला, आलू, शकरकंद, बाजरा, ज्वार, रागी, सभी पदार्थों से हमें क्या मिलता है? सभी भोज्य पदार्थों से हमें Carbohydrate की प्राप्ति होती है। और शरीर में इसका क्या कार्य होता है? शरीर को इसको गर्मी तथा शक्ति प्रदान करना सबसे ज़्यादा हमें फोर्टी फाइव परसेंट क्या होता है, ये हमें खाने से लेना चाहिए और ये हमें सबसे ज़्यादा शक्ति ऊर्जा देता है किससे? Carbohydrate. ये हमारा फर्स्ट है। सेकंड क्या होता है? वसा होता है, ठीक है। थर्टी फाइव परसेंट, थर्टी या थर्टी फाइव परसेंट क्या होता है, वसा से हमें ऊर्जा मिलती है, ठीक है। ये मांसपेशियों का निर्माण करता है, भोजन को स्वादिष्ट बनाता है और वसा युक्त पदार्थों की कमी होने पर उसके कार्य को पूर्ण करता है और Protein युक्त रखना, ठीक है। अगर हम वसा नहीं ले रहे हैं तो उसके कार्यों को भी कौन करता है? Carbohydrate. और इसकी कमी किससे कौन कौन से रोग होते हैं? तो शरीर में ऊर्जा की कमी हो जाएगी। जब हम हमारा सारा फोर्टी फाइव परसेंट हमारा ऊर्जा Carbohydrate से मिल रहा है, अगर Carbohydrate नहीं लेंगे तो क्या होगा, हमें शरीर में ऊर्जा की कमी हो जाएगी, तो हम कोई भी कार्य नहीं कर सकते, हमें थकान सा क्या होगा, फील होने लगेगा। नेक्स्ट है Protein का अपव्यय, ठीक है, Protein के अपव्यय होने लगेगा। और तीसरा है मांसपेशियां ढीली व निश्चेष्ट होंगी, ठीक है, क्योंकि कमज़ोरी हो जाएगी हमें। और तीसरा मरस्मस, ठीक है, ये भी Carbohydrate और Protein की कमी से मरमस मरस्मस रोग हो जाता है। नेक्स्ट है वसा, ठीक है, ये हमारा वृद्ध पोषक तत्व है। घी, तेल, मक्खन से ये सारे वनस्पति, मछली, तेल, ये सारे चीज़ों से हमें वसा प्राप्त होता है, ठीक है। और उसका क्या कार्य है? शरीर को ऊर्जा तथा वसा में घुलनशील विटामिन्स प्रदान करना, ठीक है। जो वसा में घुलनशील विटामिन्स होते हैं तो क्या होता है, उसी से हमें आ, हमें विटामिन्स प्राप्त होती है। अगर वसा नहीं होगा, जो वसा में घुलनशील विटामिन्स अभी वसा नहीं होगा तो कैसे प्राप्त होगा, ठीक है। ताप स्थिर करना और कोमल अंगों की रक्षा करना, तो ये क्या करता है, Fat कोमल अंगों के चारों तरफ होता है, ठीक है। तो कोमल अंगों का उसकी रक्षा करता है, उसको किसी भी चीज़ों से बचाता है कि उसको नुकसान नहीं पहुँचे, चोट ना पहुँचे, ठीक है। नेक्स्ट है, इसकी कमी से रोग कौन सा होते हैं? त्वचा सुस्त व कांतिहीन हो जाते हैं, इसमें त्वचा में कोई जान नहीं होता, वो खुरदरा सा होने लगता है और वाइट वाइट सा पड़ने लगता है फेस में, ठीक है। नेक्स्ट है, वसा विलय विटामिन विटामिनों की कमी होने लगती है। जो वसा में घुलनशील होती है तो उनकी कमी होगी, जब वसा ही नहीं होगा तो विटामिन कैसे हमें प्राप्त होंगी। तीसरा, आवश्यक फॉलिक अम्ल की कमी हो जाएगी, जो फॉलिक अम्ल होती है उसकी कमी होने लगेगी हमारे शरीर में। चौथा है, कोशिका झिल्ली की पारगम्यता कम होने लगी, जो कोशिका झिल्ली होती है वो कम होने लगेगी, वो क्या करती है, सब कोशिकाओं की रक्षा करती है। तो ये सारे सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं, ये सारी बीमारियां होने लगती हैं। एक बार और बात करते हैं विटामिन ए की कमी को किससे किससे हमें मिलते हैं, प्राप्त किससे होते हैं विटामिन ए? मछली का तेल, जिगर, दूध व दूध से बने पदार्थ, गाजर और हरी तथा पीली सब्जियों से व फल से हमें विटामिन ए की प्राप्ति होती है। और इसके कार्य क्या है? शरीर वृद्धि करना, त्वचा का स्वस्थ व चिकना रखना, पाचन क्रिया में सहायता देना, संक्रामक रोगों से रक्षा करना, फेफड़ों व आमाशय तथा आंतों की झिल्ली को स्वस्थ रखना। ये क्या कार्य है विटामिन ए की। और उसकी कमी से कौन कौन से रोग हो जाते हैं? रतौंधी, ज़ेरोफ्थेल्मिया, बाइटोट स्पॉट, केराटोमलेशिया और ठोस त्वचा। ये सारे important हैं, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। अब बात करें विटामिन बी वन की, तो ये हमें प्राप्त होता है जिगर, अंडा, दाल, फलियां, मेवे, फल, खमीर, साबुत अनाज और मोटा चावल, ये सभी से हमें विटामिन ए की प्राप्ति होती है, सॉरी विटामिन बी की प्राप्ति होती है। और इसका कार्य क्या है? सामान्य भूख एवं पाचन के लिए, स्वस्थ तंत्रिका तंत्र के लिए, कार्बोस के चयापचय में सहायक होती है विटामिन बी वन। और इसकी कमी से कौन-कौन से रोग देखे जाते हैं? थकावट व उदासीनता। हमारे शरीर में क्या होगी? थकावट होने लगेगी, कोई भी कार्य करने की उसमें आ, मन नहीं लगता है, वो बस शरीर थका थका सा और फील करने लगता है, ठीक है, विटामिन बी वन की कमी से। और क्या होता है, सिर दर्द व कब्ज़ होती है। और तीसरा जो होता है बीमारी वो होता है बेरी बेरी। अब बात करें विटामिन बी थ्री जिसे राइबोफ्लेविन कहते हैं, ये हमें किससे प्राप्त होता है? दूध, वसारहित दूध, दही, पनीर, अंडा, जिगर व हरी पत्तेदार सब्जियों से। और उसके क्या क्या कार्य होते हैं? कोशिकाओं के ऑक्सीजन प्रयोग में सहायता करता है, कोशिकाओं को क्या करता है? ऑक्सीजन पहुंचाता है, ठीक है, सभी कोशिकाओं में। आँखों की रोशनी, स्वस्थ त्वचा, विशेष रूप से नाक व मुंह के, ठीक है, कोने। और इसके कमी से कौन कौन सा रोग होता है? मुंह में परिवर्तन, त्वचा में परिवर्तन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है विटामिन सी, इसका नाम है स्कॉर्बिक अम्ल और ये हमें खट्टे फलों से प्राप्त होता है, जैसे कि आंवला, अमरूद, खट्टी रसदार ताज़ी सब्जियां, सलाद व अंकुरित दालें। इससे हमें विटामिन सी की प्राप्ति होती है। उसका कार्य क्या है? कोशिकाओं को जोड़ने वाले कोलेजन का निर्माण करना, जो एक कोशिका को, ठीक है, दूसरी कोशिकाओं को जोड़ने का जो बीच में कोलेजन होता है उसका निर्माण करता है, ठीक है। रक्त नलिकाओं की दीवारों की मजबूती, रोगों से लड़ने की क्षमता व घावों को भरने में सहायता करता है, ठीक है। ये घाव को जल्दी भरने में सहायता करता है, ठीक है, विटामिन सी। याद रखिए, क्वेश्चन आता रहता है। और इसकी कमी से कौन कौन से रोग होते हैं? पहला स्कर्वी, जो मसूड़ों में सूजन व रक्तस्राव करता है, ठीक है, पायरिया, ठीक है। ढीले व अस्वस्थ दांतों, दांत बालकों में रिकेट्स, बालकों में क्या होता है? रिकेट्स होता है। और दूसरा स्कर्वी, ठीक है, दो बीमारियां होती हैं विटामिन सी की कमी से। नेक्स्ट है विटामिन डी। इस ये हमें सूर्य की किरणों, मक्खन, पनीर, दूध, मछली का तेल, अंडा का पीला भाग और घी से प्राप्त होता है। और इसकी क्या कार्य है? कैल्शियम के अवशोषण के लिए, मजबूत दांत व हड्डियों के निर्माण के लिए इसका ये कार्य होता है। विटामिन डी, हड्डियों का निर्माण किससे होता है? विटामिन डी से। और कैल्शियम हमें तब तक हमारे शरीर को नहीं मिलेगा तब तक विटामिन डी नहीं होगा, क्योंकि इसका अवशोषण में कार्य करता है किसके? कैल्शियम के। और इसकी बीमारियां कौन कौन सी होती है इसकी विटामिन डी की कमी से? तो अस्थियाँ कमज़ोर होने लगती हैं, कबूतर की तरह छाती हो, हो जाता है, टकराते टगने मतलब दो जो पैर होते हैं वो एक दूसरे से टेढ़े मेढ़े होकर टकराने लगते हैं। प्रो जो वृद्ध लोग होते हैं उसमें ऑस्टोमलेशिया, कमज़ोर दांत ये होने लगती है। ऑस्टोमलेशिया में क्या होता है? हड्डी इतनी कमज़ोर हो जाती है कि वो टूटने लगती है।
नेक्स्ट है कैल्शियम। कैल्शियम हमें दूध, दही, पनीर, खोया, तिल व अन्य दालें, पालक, मेथी, बथुआ, सोयाबीन, ये सबसे कैल्शियम हमें प्राप्त होता है। और इसके कार्य क्या, अस्थियों और दांतों के निर्माण में मदद करता है। स्मरण शक्ति जो हमें, जो सोचने विचारने की शक्ति होती है उसको बढ़ाता है और रक्त का थक्का बनाने में सहायक और मांसपेशियों के सिकुड़ने में सहायता करता है। देखिए रक्त का थक्का विटामिन के काम आता है और अगर के नहीं दिया तो कैल्शियम भी काम आता है, ठीक है। उसकी बीमारियाँ कौन कौन सी हैं उसकी कमी के होने के कारण? दुर्बल व क्षीण होने लगता है, अस्थि मज्जा कार्यशक्ति में कमी, ठीक है, मांसपेशियों की क्रियाहीनता, ठीक है, मांसपेशियाँ काम नहीं करती अच्छे से। नेक्स्ट बात करें हम लोहा, ठीक है, आयरन, ये हमें हरी पत्ती, सब्जियाँ, छिलके वाले अनाज व दाल, अंडे की जर्दी, मांस, यकृत आदि से प्राप्त होते हैं। और इसका कार्य क्या है? शरीर में वृद्धि और शक्ति बढ़ाना, रक्त और जीव कोशिकाओं का निर्माण करना, रक्त में हीमोग्लोबिन बनाने के लिए आवश्यक, रक्त में अम्ल और क्षार में संतुलन बनाने में सहायता करना। अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि रक्त में अम्ल और क्षार का संतुलन कौन बनाता है, कौन सहायक है, तो लोहा, आयरन, ठीक है। और हीमोग्लोबिन कौन बनाता है? लोहा, ठीक। ये सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, आपको जब तक डिटेल में नहीं पढ़ेंगे तब तक नहीं कर सकते। और इसकी कमी से कौन कौन से रोग होते हैं? अनीमिया, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, शरीर सुस्त व आलस्यपूर्ण, सिर दर्द और चक्कर आने लगता है जब हमारे शरीर में आयरन की कमी होती है। नेक्स्ट है आयोडीन। आयोडीन हमें जल, हरे पत्ते वाली सब्जियां, मछली, नमक में मिलाया गया आयोडाइड से प्राप्त होता है हमें आयोडीन। उसका क्या काम है? जो लिका ग्रंथि के विकास में सहायक, शरीर के भार और शक्ति में बढ़ोतरी, वसा के उचित उपयोग में सहायक और प्रजनन शक्ति में वृद्धि करना आयोडीन का कार्य होता है। उसकी कमी से कौन कौन से रोग होते हैं? गलकंड, थायराइड का सूखा तथा थायराइड ग्रंथि का बढ़ना, मानसिक विकार। थायराइड दो type के होते हैं, इसमें वेट बढ़ता है और दूसरा वेट घटता है, ठीक है, और मानसिक विकार होता है, ठीक है। ये सारे रोग देखने को मिलता है। तो आज का ये टॉपिक पूरा क्लियर हो गया। आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.